नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि जब हम अपने एम्पलीफायर में एक स्पीकर बॉक्स बनाते हैं तो उसके अंदर हम कौन कौन से कंपोनेंट लगा सकते हैं कि देखिए network kit जो है वो बहुत महँगी हो जाती है। और हमारे पास जैसे चवालीस चालीस एम्पलीफायर है या तीस पचपन एम्पलीफायर है या बहत्तर चौरानवे एम्पलीफायर है तो वहाँ पर क्या होता है कि हमें जो है छोटे ही कंपोनेंट से हमारा जो काम हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए, एक मैंने सबवूफर को लिया है, एक स्पीकर को लिया है और एक tweeter को लिया है। तो इनमें से हम तीनों को ही देखेंगे कि हम कौन कौन से कंपोनेंट लगा के हम एक अपना परफेक्ट जो है स्पीकर बॉक्स बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको इसके सारे कनेक्शन दिखाऊँगा। तो पहले मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, ये जो स्पीकर है, इस पे हमने लगाया है सैंतालीस यू एफ साढ़े चार सौ वोल्ट का कैपेसिटर, ये देखिए। और जो हमारा यहाँ पर tweeter है उस पर हमने लगाया है यहाँ पर एक सौ पचपन साढ़े चार सौ। तो यहाँ पर एक सौ पचपन साढ़े चार सौ है और यहाँ पर हमारा सैंतालीस यू एफ साढ़े चार सौ है। अब ये स्पीकर बॉक्स हम किस तरीके से बनाएँगे वो मैं आपको दिखाऊँगा और इनका जो मैं अलग अलग आपको साउंड भी टेस्ट करवाऊंगा और एक साथ भी इनका साउंड टेस्ट करवाऊंगा कि किस तरीके से इनका जो साउंड है। तो देखिए, ये जो कंपोनेंट लगाए जाते हैं, ये लगाए जाते हैं मैचिंग के हिसाब से। अब देखिए, ये बूफर है, तो यहाँ पर जब हम एम्पलीफायर की ऑडियो को देंगे तो यहाँ पर बेस ट्रेबल मिड जो है सारा एक साथ जाएगा इसके अंदर। तो ये तो हमने डायरेक्ट कर दिया क्योंकि ये बूफर है, इसके अंदर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर स्पीकर है, तो स्पीकर के अंदर क्या होगा, जब इसके अंदर बेस जाएगा तो बेस जाने से ये स्पीकर की जो लाइफ है वो बहुत कम हो जाएगी और बहुत जल्दी ये खराब हो जाएगा। तो हमने ये कैपेसिटर इसलिए लगाया है, इसमें खाली आवाज जाएगा, बेस नहीं जाएगा, तो ये इसलिए हमने कैपेसिटर को लगाया है। फिर यहाँ पर हमने इस वाले कैपेसिटर जो नॉन पॉली नेगेटिव पॉजिटिव जो पॉली ये कैपेसिटर होता है, तो इसको बहुत से हम जो है पीएफ भी बोलते हैं, ये ज़्यादा वोल्ट में पीएफ भी होता है। तो इसको इसलिए लगाया गया है कि ये हमारा tweeter है। देखिए tweeter की पहचान होती है चारों तरफ से देखिए बंद है, और यहाँ पर देखिए ये स्पीकर यहाँ से खुला हुआ है, बूफर भी देखिए यहाँ से कटिंग है। तो tweeter की पहचान होती है चारों तरफ से बंद है। अब ये पीएफ हमने इसमें इसलिए लगाया कि हमें इसमें यहाँ खाली झनकार चाहिए, तो इसलिए हमने पीएफ का यूज कर लिया। लेकिन जब ये तीनों एक साथ मैच हो जाएंगी तो यहाँ पर जो साउंड है वो बहुत अच्छा हो जाएगा और हमें सुनने में भी बहुत अच्छा लगेगा। तो मैं यहाँ पर पहले कैमरे को स्टैंड पे लगा देता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ कि इनके जो कनेक्शन है वो किस तरीके से होंगे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, मेरे पास पहले ये बूफर है, तो बूफर के अंदर देखिए ये वाले जो मैंने दो वायर निकाले हैं ये हमारे एम्पलीफायर के अंदर जाएंगे, और यहीं से मैंने देखिए दो वायर फिर उठा लिए हैं। देखिए ये एक हमारा प्लस वाला वायर हो गया, एक हमारा माइनस वाला वायर हो गया। अब देखिए ये दोनों वायर जो मैं इस वाले स्पीकर पे जोड़ दूंगा, ये देखिए ये मैंने यहाँ जोड़ दिया। और ये वाला जो वायर है जो पॉजिटिव यहाँ से देखिए ये जो पॉजिटिव आया है यहाँ से, ये वाला वायर हमारा कैपेसिटर पे जुड़ जाएगा।
क्योंकि हमें इस वाले स्पीकर को स्पीकर को जो है वो कैपेसिटर से चलाना है, तो इसलिए मैं इसको यहाँ कैपेसिटर पे जोड़ दूंगा। अब देखिए यहाँ पर जो है ये हमारा ट्रेवल के लिए जो हमने tweeter बनाया है, इसके अंदर भी दो पॉइंट निकाले हैं। देखिए ये जो पीएफ है देखिए सीरीज में लगा हुआ है और इसके अंदर भी जो कैपेसिटर है वो सीरीज में है। तो इसको क्या करेंगे, इसका भी हम माइनस प्लस इसी हिसाब से जोड़ देंगे। तो ये देखिए ये माइनस पॉइंट हमने सारे एक साथ कर दिए हैं और जो हमारा जो यहाँ पर पीएफ से जो वायर आ रहा है वो हमने यहाँ पर कैपेसिटर के पास लगा दिया है। ये देखिए, तो मैं एक बार आपको पास से दिखा देता हूँ। देखिए ये वाला जो वायर है ये हमारे एम्पलीफायर में जाएगा, फिर ये जो माइनस और प्लस वायर है ये देखो सीधे हमारी कैपेसिटर पे चली गई है और कैपेसिटर से हमारी स्पीकर में चली गई है। फिर यही पॉजिटिव वायर जो है ये सीधा इस पीएफ के पास आ गया, पीएफ सीरीज में लग के tweeter पे चला गया है। और जो नेगेटिव वायर है वो पूरा देखिए हमारा सारे स्पीकरों में एक साथ शॉर्टिंग है। ये देखिए, अब मैं इसकी आपको टेस्टिंग कराता हूँ कि टेस्टिंग इसकी किस तरीके से है। तो मैं यहाँ पर जरा एम्पलीफायर में इसकी वायर को लगा देता हूँ। तो ये देखिए ये इसका साउंड है। अब देखिए दोस्तों, इसके अंदर आपने तीनों का मैचिंग साउंड सुना। अब मैं यहाँ पर आपको अलग-अलग साउंड सुनाऊंगा कि इनका जो ये कंपोनेंट लगाने का हमारा फायदा क्या है और इनके इनसे जो है हमें अलग-अलग साउंड कैसे मिल सकता है। तो यहाँ पर देखिए अब मैं सारी वायरें हटा देता हूँ और सारे जो इतने भी हमारे कनेक्शन थे इनको हटा के अब मैं आपको सिंगल सिंगल चला के दिखाऊंगा कि इनके अंदर जो हमें साउंड के अंदर क्या फ़र्क मिला। तो आपने कनेक्शन तो देख ही लिए होंगे कि हम एक स्पीकर बॉक्स के जो कनेक्शन है वो किस तरीके से बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये अब मैं खाली एक बूफर को चलाऊंगा। ये देखिए ये हमने बूफर लगाया, ये देखिए। तो देखिए ये तो हमारा बूफर हो गया। तो दोस्तों ये हो गया हमारा बूफर। अब मैं आपको ये हमारा जो कैपेसिटर लगाया है मैंने यहाँ पर जो सैंतालीस यू एफ साढ़े चार सौ वोल्टेज का लगा हुआ है, अब मैं इसके ऊपर आपको एक इस इसी को ही चला के दिखाता हूँ, खाली इसको। तो यहाँ पर जो है आप मैं अलग-अलग इसलिए चला के दिखा रहा हूँ जिससे कि आपको ये पता लगे कि इनमें जो साउंड है वो किस तरीके से आ रहा है और हमें इन कंपोनेंटों की ज़रूरत क्यों पड़ती है। ये देखिए, तो मैं ज़रा सॉन्ग को बदल देता हूँ। ये देखिए, तो यहाँ पर आपने देखा हमने इस कैपेसिटर की जो एमएफडी है वो हमने सैंतालीस यूएफ इसलिए रखी हुई है कि हमें यहाँ पर खाली साउंड चाहिए था, ना ही हमें इसके अंदर बेस चाहिए और हल्का सा इसके अंदर ट्रेबल आता रहे, क्योंकि देखिए बेस अगर इसमें ज़्यादा आएगा तो हमारा ये स्पीकर है वो जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो इसको साइड कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर हमने पीएफ किस लिए लगाया है? पीएफ लगाया है कि हमें इसको खाली एचएफ की तरह यूज करना है, जैसे हमारे डीजो के अंदर एचएफ यूज होता है। तो इसलिए क्या होता है, जब हम तीनों स्पीकरों को एक साथ मिला देते हैं तो हमारा जो साउंड है वो मैच हो जाता है और हमें एक बढ़िया साउंड क्वालिटी मिलती है। तो ये देखिए इसके अंदर देखिए कितनी कम आवाज आ रही है, हमने पीएफ लगा दिया। मैं इसकी आवाज को बढ़ाता हूँ, ये देखिए। तो इसका साउंड देखा आपने, इसमें खाली एचएफ बज रहा है, जो एचएफ हमारे एचएफ साउंड होता है, तो इसमें सिर्फ एचएफ साउंड का आवाज आ रही है, देखिए। तो आपने देखा दोस्तों कि हमने यहाँ कैपेसिटर इसलिए लगाया, हमें इसके अंदर आवाज चाहिए था थोड़ा सा, और हमने इसमें पीएफ इसलिए लगाया कि हमें इसमें सिर्फ एचएफ की तरह यूज करना था। और बूफर के अंदर हमने कोई भी कंपोनेंट इसलिए नहीं लगाया क्योंकि हमें इसके अंदर बास, ट्रेबल, मिड जो तीनों एक साथ चाहिए था, और हमारा जो है एक स्पीकर बॉक्स बन के तैयार हो गया था जिस तरीके से। तो मैंने आपको देखिए कनेक्शन पूरे समझाए, कौन सा कंपोनेंट आप किस जगह पे लगा सकते हो ये बताया। दोस्तों मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।